हेलो एवरीवन, आज हम सीखेंगे turnip से 60 FPS streaming कैसे किया जा सकता है। जैसे ऐप के अंदर देख सकते हो, कहीं भी आपको 60 FPS enable करने का सेटिंग नहीं मिलेगा। यहाँ तक कि आप जब क्वालिटी भी सेट करते हो 1080p पे सेट करने के बाद भी या फिर 720 पे सेट करने के बाद भी आपको FPS सेट करने का क्वालिटी नहीं मिलता। तो यहाँ पे हम लोग rtmp का यूज़ करने वाले हैं, तो टेंशन नहीं लो, कैसे करना मैं पूरा सेटिंग बताने वाला हूँ ठीक से, तो पूरा वीडियो देखना। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको अपने क्रोम ब्राउज़र पे जाना है और जिस चैनल पे स्ट्रीम करना चाहते हो उससे लॉगिन कर लेना है। तो यहाँ पे मैं एग्रेसर्स वर्ल्ड जो मेरा सेकंड चैनल है उस पर लॉगिन कर लेता हूँ। अब इसको डेस्कटॉप साइड पे चेंज कर देना है। डेस्कटॉप साइड पे लोड होने के बाद अगर आप स्क्रीन को जूम करोगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा वीडियो वाला, वीडियो शाइन रहेगा और उसके अंदर प्लस लिखा रहेगा, उस पर क्लिक करो और गो लाइव पे क्लिक करो। इससे आपका स्ट्रीम स्टूडियो खुलता है, जहाँ से आप स्ट्रीमिंग सेटअप बना सकते हो। मतलब हम लोग पहले स्ट्रीम क्रिएट करेंगे, उसके बाद उसका की यूज़ करके स्ट्रीम करेंगे। देखो करना कैसे है, अगर आपको क्रोम वाला एरर आता है तो फिर से डेस्कटॉप साइड में चेंज कर देना है, तो आपका एरर हट जाएगा। इस पेज में आने के बाद आपको स्ट्रीम वाले ऑप्शन पे जाना है, जहाँ से हम लोग बेसिकली अपना स्ट्रीमिंग सेटअप करने वाले हैं। अगर इसको जूम करोगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा सिलेक्ट स्ट्रीम की, तो यहाँ पे एरो वाले साइन पे क्लिक करो और क्रिएट ए न्यू की करना है। न्यू की में ही सेटिंग करने होता है। तो यहाँ पे अपने हिसाब से कोई भी टाइटल दे सकते हो और डिस्क्रिप्शन जो आपका स्ट्रीमिंग का रहेगा वो डाल सकते हो। हालांकि डालने के बाद भी एडिट हो जाएगा, तो यहाँ पे कोई भी डालने चलेगा अभी। तो यहाँ पे मैं अपना टाइटल में चैम्प दे देता हूँ और डिस्क्रिप्शन में भी कुछ भी लिख देता हूँ और फिर बढ़ते हैं आगे। अब मेनली है हमारा 60 FPS वाला सेटिंग। तो इसके लिए आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा स्ट्रीम रेजोल्यूशन, जहाँ पे आपको टर्न ऑन मैनुअल सेटिंग का ऑप्शन पूछता है। तो यहाँ पे इसको टिक करते ही आपका 60 FPS वाला जो सेटिंग है वो एनेबल हो जाता है। लेकिन 60 FPS सिर्फ हम लोग 480p से ऊपर वाले स्ट्रीम पे यूज़ कर सकते हैं, 480 या फिर उससे नीचे में स्ट्रीम नहीं कर सकते। तो यहाँ से 480 से ऊपर मतलब 720, 1080 कुछ भी सिलेक्ट कर लो, तो उसके बाद आप 60 FPS streaming on कर सकते हो। जैसे यहाँ देख सकते हो 480 पे आता नहीं है, यहाँ पे मैं 1080 स्टार्ट कर लेता हूँ और फिर 60 FPS में एनेबल कर पाऊँगा। और इसके लिए आपको अच्छा सा नेट स्पीड चाहिए, तो अपना नेट स्पीड के हिसाब से आप लोग 720 या फिर 1080 कर सकते हो। और जब आपका सेटिंग हो जाए तो क्रिएट पे क्लिक कर देना है। अब आपका एक स्ट्रीम क्रिएट हो चुका है। अब काम आता है कि हम लोग इसको turnip पे ऐड कैसे करेंगे। तो turnip पे ऐड करने के लिए आपको पहले इसका स्ट्रीम की कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद अपना turnip ऐप में जाना है और rtmp वाला ऑप्शन ऑन करना है।
जहाँ पे आपको एडिट का ऑप्शन आता है, इसको एडिट करो। अगर आपने पहले से स्ट्रीम की डाल रखा है तो उसको हटा के जो अभी हमने स्ट्रीम की कॉपी किया है उसको यहाँ पे पेस्ट कर दो। सेम आपको R T M P U R L के लिए भी करना है। अपने क्रोम ब्राउज़र पे जाओ, जो सर्वर वाला ऑप्शन आता है सर्वर यू आर एल, उसको कॉपी करो और यहाँ पे लाके पेस्ट कर दो। जब दोनों हो जाए तो ऐड लिंक पे क्लिक करना है। अब हम लोग अपना स्ट्रीमिंग सेटअप बना सकते हैं। अब नेक्स्ट पे क्लिक करना है, स्ट्रीमिंग प्रीव्यू, और अपना स्ट्रीम स्टार्ट कर देना है। तो यहाँ पे स्ट्रीम स्टार्ट हो गया है। अब मैं दिखाता हूँ कि ये काम करता है या नहीं। तो पहले हम लोग अपना बाइट रेट चेक कर लेते हैं। जैसे आप देख सकते हो बाइट रेट में सिक्स एम बी पी एस दिखा रहा है, मतलब हमारा जो क्वालिटी सेवन ट्वेंटी सेट किया था उसी पे स्ट्रीम हो रहा है, लो पे नहीं गया है। अब हम लोग यूट्यूब लाइव पे जाके चेक करेंगे कि हम लोग का एफ पी एस जो था वो एनेबल्ड हुआ है या नहीं। तो अपने चैनल पे जाते हैं जिस पे ये वाला स्ट्रीम चल रहा है। तो यहाँ पे मैं अपना यूट्यूब चैनल खोल लेता हूँ। ये मेरा टेस्ट सर्वर है, खाली टेस्ट के चैनल बनाया गया है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे जो मेरा लाइव स्ट्रीम है यहाँ पे दिखा रहा है लाइव। अब इस पर क्लिक करते हैं और क्वालिटी वाला सेटिंग चेक करते हैं कि सच में 60 एफ पी एस एनेबल्ड हुआ या नहीं। तो यहाँ पे अगर क्वालिटी में जाओगे और एडवांस सेटिंग पे क्लिक करोगे तो तुम्हें दिखाएगा, यहाँ पे एक ऑप्शन आता है एडवांस्ड पे सेवन ट्वेंटी सिक्सटी, मतलब हमारा जो 60 एफ पी एस था वो एनेबल्ड हो चुका है। और अगर सिलेक्ट भी करें तो क्वालिटी भी अच्छा आएगा। यहाँ पे वो भी करके दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पे सेवन ट्वेंटी सिक्सटी पे जैसे ही क्लिक करूँगा तो देख सकते हो यहाँ पे मेरा जो स्ट्रीम का क्वालिटी है वो अपने आप इम्प्रूव हो जाएगा। तो इस तरीके से हम लोग turnip के अंदर 60 एफ पी एस एनेबल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपका नेट स्पीड अच्छा है तो आप लोग 1080 के साथ भी इसको यूज़ कर सकते हो। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, और अगर चैनल पे नए आए हो तो बिना SUBSCRIBE किए मत जाना, क्योंकि मैं और भी बहुत सारे कंटेंट्स आपके लिए लेके आने वाला हूँ जो आपका स्ट्रीमिंग एक्सपीरियंस को बहुत ही बेटर बनाएगा। तो तब तक के लिए गुड बाय।